प्ले। हमारे साथ सौरभ है, हमारे साथ आदित्य और आज के एक और खास मेहमान Nooresh भी हमारे साथ जुड़ गए हैं और हम तीनों एक्सपर्ट से आपको ट्रेड कराने के लिए दो दो शेयर लेंगे। अब सवा घंटे के आसपास का समय बच गया है। Nooresh, स्वागत है आपका ET Now Swadesh पर। सबसे पहले चलिए शुरुआत आपसे ही कर लेते हैं। बताइए कौन से स्टॉक्स हैं आपके फोकस पर?
सो, सबसे पहले बाई रहेगा Indusind Bank पर। स्टॉक काफ़ी करीब है एक मेजर ब्रेकआउट के, जो 1250 1270 का एक ब्रेकआउट है। लास्ट कुछ तीन छः महीने से ये एक रेजिस्टेंस लेवल रहा है और रिलेटिव आउट परफॉर्मेंस, तो यहाँ पे बाई होगा, स्टॉप लॉस होगा 1210, टारगेट होगा 1350। दूसरा बाई रहेगा वेदांता लिमिटेड पर, जहाँ पे एक वो ब्रेकआउट आ चुका है 315 318 का, यहाँ पे टारगेट होगा 345 350 का, स्टॉप लॉस होगा 310।
ओके, तो Indusind Bank और वेदांता ये दोनों ही Nooresh के रेडार पे है, पर सौरभ आपके पास आएंगे और समझेंगे कि कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जो कि आपके रेडार पे हैं।
ये सृष्टि, जैसा कि मैंने कहा था कि एक्सिस बैंक मुझे काफी अच्छा लग रहा है। एक्सिस बैंक HDFC life मेरे दो पिक थे, एक और तीसरा पिक ऐड करना चाहूंगा टाइटन। टाइटन भी मुझे लग रहा है कि स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम देखने मिल सकता है। एक गिरावट के बाद स्टॉक ने 2600 के आसपास एक अच्छा बेस बनाया है, एक अच्छा कंसोलिडेट हो रहा है अपने 20 मूविंग एवरेज के आसपास, तो रिस्क टू रिवॉर्ड काफी फेवरेबल है, डेरिवेटिव्स डेटा भी काफी पॉजिटिव है। तो I think Titan में with stop loss of 2580 एक लॉन्ग पोजीशन बनाने की सलाह होगी। ऑन the upside मुझे लग रहा है स्टॉक में 2650 के लेवल्स टाइटन में नियर टर्म में देखे जा सकते हैं। और मेरा भी एक और पिक वेदांता में ही था जो Nooresh जी ने ऑलरेडी दे चुका है। ये मुझे लग रहा है मेटल काउंटर, मुझे लग रहा है मोमेंटम काफी पॉजिटिव है और वेदांता में भी on the upside current level से बाइंग की सलाह होगी। एक 315 का स्टॉप लॉस मेंटेन करके फ्रेश लॉन्ग बनाया जा सकता है। ऑन the upside मुझे लग रहा है 330 से 335 के लेवल वेदांता में 3 से 4 दिनों में देखे जा सकते हैं।
ठीक है, तो टाइटन है सौरभ के रडार पर, इसमें 2580 का स्टॉप लॉस, 2650 का इसमें टारगेट बनेगा। वेदांता है 315 का स्टॉप लॉस के साथ इसको खरीदिए। आज हम इसमें तेजी देख रहे हैं और तेजी थोड़ी सी अब हल्की सी बढ़ती हुई दिख रही है। अभी थोड़ी देर पहले आधे परसेंट के आसपास गेंस है, अब देखिए डेढ़ परसेंट ऊपर है ये शेयर। 330 से लेकर 335 के टारगेट्स आपके लिए वेदांता में बन जाएंगे। तो सौरभ की ये पिक्स आपके लिए। आदित्य, आपकी नजर कहां पर है, कौन से लगते हैं हिडन जेम्स हैं बाजार में इस वक्त ट्रेड करने के लिए?
अभिषेक जी, सीमेंट स्टॉक बताना चाहूंगा। रैमको सीमेंट एक है, उसमें अगर आप चार्ट निकाल के देखें तो वॉल्यूम पे बाइंग दिख रहा है स्क्रीन पे और एक ब्रेकआउट भी आया है स्टॉक में एक छोटे कंसोलिडेशन से। 200 डीएमए के ऊपर ट्रेड कर रहा है स्टॉक फिलहाल अभी। ऊपर में टारगेट लगा है 750 760 का और नीचे में स्टॉप लॉस लगे रखे 705 का। लॉन्ग ट्रेड बनता है स्टॉक में रैमको सीमेंट्स में। सेकंड स्टॉक अगर मैं देखूं तो फार्मा एक ऐसा स्पेस है जो थोड़ा अच्छा लग रहा है और सिलेक्टिव बाइंग हमें फार्मा में देखने मिले। तो सिंजीन का जो स्टॉक है उसको आप, आप जरूर रडार पे रखें और सिंजीन में बाइंग कर सकते हैं। यहाँ से आपको 4 से 5% का अप मूव दिखेगा। नीचे में स्टॉप लॉस लगा है 570 का और ऊपर में टारगेट 620 टू 630 रहेगा।
ठीक है, तो ये दो शेयर आदित्य की तरफ से, तो Power Play के स्टॉक्स आपको सारे के सारे मिल गए हैं। लेकिन एक आपसे राय चाहेंगे नूरेश, मार्केट को लेकर। देखिए निफ्टी बैंक भी काफ़ी वॉलेटाइल है, ढाई सौ अंकों के आसपास की हालांकि मजबूती है, 18,200 को अच्छे से होल्ड कर रहा है निफ्टी। क्या लगता है आप? देखिए सवा घंटे के आसपास का ट्रेड बच गया है, 18,300 के आसपास जाते हुए नूरेश देखेंगे या फिर जो लेवल्स अभी हैं इसके आसपास ही क्लोजिंग होगी आज की?
सो, आज के लिए तो मानना ये है कि 18,200 के पास जाना चाहिए जितना क्लोज हो, बट अगर डिफिकल्ट है लास्ट के एक डेढ़ घंटे में बोलना, बट ओवरऑल व्यू वही है 18,400-600 के बैंड में टेस्ट करना चाहिए। और बैंक निफ्टी अगर 43,500 600 के ऊपर रहता है तो वहाँ पे एक टेक्निकल टारगेट 44,500 का भी बन जाता है। तो ओवरऑल बुलिश दोनों इंडाइसेस पर। एंड आज जो है ग्लोबल मार्केट्स भी ओपन होंगे तो थोड़ा एक फॉलो अप मोमेंटम भी मिलना चाहिए ग्लोबली भी, और ओवरऑल बायस पॉजिटिव है दोनों इंडाइसेस पर।
ओके, तो इंडेक्स पे नज़रिया जो है वो पॉजिटिव ही बन रहा है। शो की शुरुआत में हमने सौरभ से भी बात की थी तो वो भी पॉजिटिव थे और अभी नरेश का भी कहना है कि जो व्यू है इंडेक्स पे वो फ़िलहाल पॉजिटिव ही है। नरेश, एक बार आपसे समझना चाहेंगे, जितनी भी आ, ये पावर से जुड़ी कंपनीज हैं उस पर आपका क्या नज़रिया है? हमने ऑलरेडी इस पे डिस्कशन कर रखा है, बट कोई पावर से जुड़ा स्टॉक जो कि आपके रेडार पे है?
सो पीएफसी आरईसी तो ब्रेकआउट हो चुके हैं, बट दो स्टॉक्स जो मेरे रडार पे वो एक पावर ग्रिड, जहाँ पे अगर हम देखें तो पाँच रुपये का अगर डिविडेंड जो रिसेंट एडजस्ट करें तो दो सौ सत्रह से दो सौ इक्कीस का एक जोन है, अगर जब वो क्रॉस हो जाता है तो मोमेंटम काफ़ी स्ट्रांग हो जाना चाहिए उसमें। और रिलेटिव आउट परफॉर्मर है कि पावर ग्रिड गिरा नहीं है नीचे में। सेम केस है एनटीपीसी में जो 162 165 का बेस है वहीं से पलट रहा है, वहाँ पे भी 170 71 क्रॉस होगा तो वहाँ पे अच्छा मोमेंटम आ सकता है। और ओवरऑल हम देखें तो ये दो स्टॉक्स में डाउनसाइड रिस्क लो है और अपसाइड सिमिलर हो सकता है, जो हमने देखा था जब हम पीएफसी कवर कर रहे थे एक महीना पहले, जब वो 115 के आसपास कंसोलिडेट कर रहा था, वहाँ से उसमें अच्छा मूव आ गया। मेरा एक्सपेक्टेशन है कि इस भाव से वन टू टू परसेंट का रिस्क है पावर ग्रिड एनटीपीसी में, but upside could be ten to twenty percent अगले अगर शॉर्ट टू मीडियम टर्म में व्यू हो तो मेरे ये टॉप रिकमेंडेशन रहेंगे लो रिस्क हाई रिवॉर्ड में।
ठीक है, तो पावर में पावरफुल मूव्स आ सकते हैं यहाँ से 10 से 20 परसेंट के आसपास तक के, और रिस्क बहुत ही सीमित है इसमें पावर ग्रिड या फिर पीएफसी जो अभी डिस्कस हो रहे थे। लेकिन पैकेजिंग की बात करें, पी वाला एक और खेमा है, वहां पर हम देखेंगे टाइम टेक्नोप्लास्ट में आदित्य आज भी अच्छी तेजी है और जब से इनको ऑर्डर मिला है अडानी टोटल गैस से, इसमें लगातार मूव से 95 छियानवे रुपए के आसपास के भाव है, पाँच परसेंट के आसपास की मजबूती है, डे हाई पी शेयर है। आपको क्या लग रहा है कि अब यहाँ पर कोई खरीदता है तो उसके लिए जोखिम है या फिर चार्ट्स ऐसे इंडिकेट करने की शेयर अभी और चलता रहेगा और सौ का आंकड़ा भी पार करेगा?
अभिषेक जी, जोखिम तो नहीं दिख रहा मुझे, स्टॉक में अच्छी बाइंग है, वॉल्यूम भी अच्छा है और फॉलो अप बाइंग है स्टॉक पे, तो डेफिनेटली ऊपर सौ का पहला लक्ष्य रहेगा। अगर वो निकालता है तो सौ का आंकड़ा क्रॉस करने के बाद 110 का भी टारगेट बैठेगा। नीचे में 92 का स्टॉप लॉस लगाया और रिस्क टू रिवॉर्ड फेवरेबल है अभी भी लॉन्ग लेने के लिए।